Hi everyone, welcome back. कैसे हैं आप सभी लोग? आज की नई वीडियो में आप लोगों का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा दोस्तों।
दोस्तों आज का हमारा जो पहला इंग्रेडिएंट है वो है ये। तो दोस्तों आज की वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा अगर आपको पसंद आए, और मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें मुझे सपोर्ट करने के लिए। वीडियो अगर आपको काम की लगे कि ये लोगों के काम आ सकती है तो इसे शेयर कर दीजिएगा सोशल मीडिया पे, व्हाट्सएप पे, जहाँ भी आपको आपके कॉन्टैक्ट्स हैं वहाँ ज़रूर एक बार इसे शेयर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। तो ये हमारा पहला इंग्रेडिएंट है। सिर्फ और सिर्फ दो इंग्रेडिएंट से आज का हमारा जो रेमेडी है, जो नुस्खा है, वो हम आज बनाएंगे। जैसे कि हर बार मैं आपको कोशिश करती हूँ, चाहे वो आर्ट एंड क्राफ्ट हो, चाहे वो हेल्थ से रिलेटेड हो, चाहे वो वेट लॉस से रिलेटेड हो, कोशिश यही होती है मेरी वीडियोस में कि आपको उन चीज़ों से मैं वो चीज़ें बताऊँ, नुस्खे बताऊँ जो है ईज़िली अवेलेबल होते हैं, कम खर्चे वाले होते हैं, या फिर ट्रैश से बनते हैं, चाहे प्लास्टिक बॉटल रिसाइकल करके कोई चीज़ बनाना हो या फिर घरेलू नुस्खे हों, बहुत ही दो चार रुपए के खर्चे वाली चीज़ें होती हैं, या फिर घर पे रखी हैं तो कैसा फिर उनमें तो एक भी पैसा आपको नहीं लगाना बाहर से। तो ये वीडियो आज का जो है ब्यूटी से रिलेटेड है, यानी कि आपके चेहरे के लिए है। लड़के और लड़कियां दोनों ही इसे इस्तेमाल कर सकते हैं फ्रीली, एकदम कोई टेंशन नहीं लेना है, एकदम आराम से बिंदास होकर यूज़ कीजिए। कई सारे लोगों को लगता है, कमेंट भी करते हैं कि लड़के लड़कों के लिए है या नहीं है, तो लड़के लड़कियों दोनों के लिए मेरे नुस्खे होते हैं, जो नहीं होते हैं उसमें मैं आपको क्लियरली बता देती हूँ। तो जिन लोगों की शादी होने वाली है, पार्लर के महंगे महंगे कोर्स लेते हैं वो, तो वो इस नुस्खे को अपना करके देखें आठ दिन के लिए या पंद्रह दिन के लिए, उनको बहुत ही गजब का चेंज नज़र आएगा और ऐसा नेचुरल सुंदरता मिलेगी आपको जो है कि आप जो है बाकी के जो महंगे महंगे कॉस्मेटिक्स लगाते हैं जिसका बाद में बहुत ही बुरा जो है इफ़ेक्ट होता है, उससे आपको निजात मिलेगी। और आज का हमारा दूसरा इंग्रेडिएंट है ये, आप पहचान ही गए होंगे I guess. तो बस इन्हीं दोनों चीज़ों से मिलकर बनेगी। तो वीडियो में साथ में बने रहिएगा, आपको सारी चीज़ें बताऊंगी कि इसका क्या-क्या फ़ायदा है। सो, दोस्तों नॉइज़ के लिए सॉरी, मेरे बगल में जो है घर में रेनोवेशन का काम चालू है, तो वहाँ से आपको शोर की आवाज़ें सुनाई दे सकती हैं। तो यहाँ पर है मेरे पास हल्दी। सबसे पहले आप देख करके जान गए होंगे, हिंदुस्तानी किचन में हल्दी ना हो ऐसा हो नहीं सकता है। और हिंदुस्तान में हल्दी सिर्फ खाने तक ही नहीं सीमित है, बहुत सारी चीज़ों तक, पूजा पाठ में भी हल्दी का इस्तेमाल होता है। कोई भी हमें बीमारी होती है, चाहे हमें वेट लॉस करना हो, चाहे खांसी जुकाम ठीक करना हो, सर्दी ठीक करना हो, हल्दी चोट लगती है तो तुरंत हम हल्दी तेल लगाते हैं।
और जब शादी होने वाली होती है तो जो हल्दी सेरेमनी होती है, ubtan होता है, वो उसमें भी हल्दी का इस्तेमाल होता है, क्योंकि जो है उससे सुंदरता बढ़ती है, एक नेचुरल ग्लो आता है, चेहरे पे जो पिंपल्स वगैरह होते हैं वो आपके ठीक हो जाते हैं, एंटी टैनिंग का काम करती है, एंटी एजिंग भी होती है, बहुत सारे इसके फ़ायदे हैं। तो आपको चाहिए आधा छोटी चम्मच हल्दी और चाहिए Raw milk यानी कच्चा दूध। आपको इसके लिए पका दूध आपको बिल्कुल भी नहीं लेना है, कच्चा दूध लेना है और इसमें इस तरीके से थोड़ा-थोड़ा दूध डालना है। इसे आप चेहरे पे भी अप्लाई कर सकते हैं और नेक एरिया पे भी अप्लाई कर सकते हैं। तो जितना आपका अप्लाइंग एरिया है उसी हिसाब से आपने हल्दी लेनी है, कच्चा दूध लेना है। तो कच्चा दूध गाय या भैंस कोई भी ले सकते हैं। हल्दी आपने ध्यान देना है कि जो रोज़ के खाना बनाने वाली मसालदानी है वहाँ से आपने हल्दी नहीं लेनी है, क्योंकि उसमें हम अदर मसालों वाले चम्मच या मिर्च वाले चम्मच भी डाल देते हैं। देखिए इसका अच्छा पेस्ट आपको बनाना है इस तरीके से और आपने इसे अपने चेहरे पे अप्लाई करना है। तो आप, आप सपोज़ कीजिए, वैसे तो आप इसे पूरे शरीर में भी लगा सकते हैं, लेकिन चेहरे और गर्दन वाले एरिया पे स्पेशली। हल्दी बहुत ज़्यादा भी मत लीजिएगा जिससे कि आपको जलन जैसी कोई दिक्कत हो। तो इस तरीके से आप जो है, आपके पास अगर ब्रश है तो आप उससे लगा सकते हैं, आप रुई से भी लगा सकते हैं, डायरेक्टली हाथों से भी इस तरीके से लगा सकते हैं। अगर आपके चेहरे में छोटे-छोटे दाग हैं, आपकी स्किन जो है लूज़ हो रही है, काली-काली है, कोई चमक नहीं है उसमें, आपकी एज भी अगर ज़्यादा है और आपको लगता है कि आपके चेहरे की चमक चली गई है, तो ये नुस्खा आपके लिए है। आप इसे डेली भी अप्लाई कर सकती हैं नहाने से पहले, और या फिर जो है आप इसे अल्टरनेट डे भी लगा सकती हैं। तो आपने इसे लगा करके छोड़ देना है 15 से 20 मिनट के लिए, और 20 मिनट बाद जब आप इसे साफ़ करेंगे तो आप देखेंगे कि जो हल्दी के अच्छे-अच्छे गुण हैं, जो पोषक तत्व हैं, न्यूट्रिएंट्स हैं, वो आपकी स्किन अब्जॉर्ब कर लेगी। एंड दोस्तों हल्दी अपना कमाल भी दिखाएगी, इस बात में कोई शक नहीं है। दोस्तों दुल्हन को जब हल्दी लगती है तो दुल्हन का जो निखार आता है वो कभी भी पहले नहीं आया होता है, आ, क्योंकि शादी के पहले तो शायद ही कोई इस तरीके से हल्दी वगैरह लगाता है, लगाता भी हो तो बहुत कम लगाता है, एक दो बार ही लगा लिया बेसन वगैरह के साथ मिक्स करके। बट ये आप कच्चे दूध वाला जो करिएगा, आपने कभी देखा होगा, पहले भी सुना होगा कि जो राजा महाराजा वगैरह होते थे वो कच्चे दूध से रानियाँ महारानियाँ स्नान किया करती थी, यानी नहाती थी। और जापान में आज भी ये फार्मूला बहुत ही ज़्यादा पॉपुलर है, वहाँ के लोग दूध दूध वगैरह से नहाते हैं, कच्चे दूध का इस्तेमाल करते हैं अपनी स्किन के लिए। तो इस वजह से देखा होगा आपने, वो लोग बहुत गोरे भी होते हैं। तो ये कच्चा दूध और हल्दी जो है गोरेपन को भी बढ़ाता है, बहुत ही निखारता है आपकी स्किन को। तो जब आप जो है 15 मिनट 20 मिनट के लिए इसे छोड़ देंगे तो हल्की सूख जाएगी। उसके बाद जब आप छुटाएंगे तो इसे इस तरीके से सर्कुलर मोशन में आपको थोड़ा-थोड़ा मसाज करना है, जिससे आपकी जो स्किन का ब्लड सर्कुलेशन है वो बढ़ेगा और जो है आपकी स्किन बहुत ही अच्छा महसूस करेगी। और इसके बाद में आपने इसे कपड़े से पोंछ लेना है और पानी से धुल लेना है, सिंपल पानी से धुलना है। और जब आप ये लगा रहे हो, जब आप इसका कोर्स कर रहे हो, तो ये नुस्खे को अप्लाई कर रहे हो, तो आप जो है दोस्तों कोई भी साबुन या Face wash अपने चेहरे पे लगाने से बचें। मैं अपना ये हाथ साफ करके आती हूँ। तो इस तरीके से दोस्तों आपने धो लेना है। मैंने तो बस वीडियो में आपको दिखाया है, तो मैंने लगाया और धो लिया है, लेकिन आप जो है इसे लगाइएगा तो आपको तुरंत ही पूरे हाथ में अंतर समझ में आने लगेगा। अभी मैंने बहुत ही अच्छे से इसे नहीं धोया रगड़ करके, इसलिए हल्की हल्की आपको हल्दी दिख रही होगी। सो, अगर आपका कलर प्रेजेंटली फेयर कलर है, आपका जो है गेहुआ कलर है, तो ये जो हल्दी का हल्का सा पीलापन होता है ना, आपके चेहरे को के ग्लो को इंस्टेंटली बढ़ा देगा। लेकिन अगर आपका जो स्किन टोन है थोड़ा सा अगर टैन है, हल्का सा डार्क है, तो भी कोई दिक्कत नहीं है। धीरे धीरे जब आप देखेंगे 10 से 12 दिन इसे अप्लाई करेंगे, आपको बहुत ही कमाल का रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो दोस्तों ये नुस्खा आपको अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक एंड शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिए। वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।